Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम tides के बारे में पढ़ेंगे। What are tides? सवाल सबसे पहला आपके मन में आया होगा। टॉपिक को कनेक्ट करते हैं तो movements of ocean water, movements of ocean water के लिए tides रिस्पॉन्सिबल है, वेव्स रिस्पॉन्सिबल है, ओशियन करंट्स रिस्पॉन्सिबल है। अभी तक chapter में आपने क्या देख लिया, समझ लिया है कि हाँ वेव्स क्या होती है, वेव्स के अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, किस तरह से वेव जो है Ocean Water में मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, एंड the story, वो सारी चीजें आप पढ़ चुके हो। In this video we are going to discuss what are tides, ठीक है, how tides are responsible for the movement of ocean water. These all things we are going to cover in this video, ठीक है। ये सारे टॉपिक जो हैं कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करते हैं। सबसे पहला सवाल जो आपके मन में, tides क्या होती है? देखो tides कुछ नहीं है, tides rhythmic rise and fall of ocean water है। मतलब एक पीरियोडिकली क्या होता है, राइज और फॉल जो Ocean Water में देखने को मिलता है। पानी ऐसा नहीं है कि किसी ने नल छोड़ दिया अपने घर के चालू करके कि हाँ ओशियन का वाटर बढ़ गया, ठीक है। वो जो पानी राइज देखने को मिल रही है वही फॉल भी देखने को मिलेगा। मतलब पानी वही है, वो पानी कभी ऊपर उठता है, पानी कभी नीचे जाता है। अब वेव्स के केस में तो आपको पता था कि वेव्स में जो ट्रफ्स और क्रस्ट क्रिएट हो रहे हैं वो उसके पीछे what is the source of energy, तो source of energy in waves is wind, ठीक है। लेकिन यहां बात की जाए कि ये जो tides हैं वो कैसे काम करती है, यहां पे सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, तो वो सारी चीजें आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो what are tides? तो tides are the periodical rise and fall of sea level, ठीक है, वंस और ट्वाइस अ डे। तो दिन में एक बार या दो बार क्या होता है, जिस तरह से पीरियोडिक राइज और फॉल देखने को मिलता है। एक बार और दो बार कैसे होता है, तो ये डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Mainly due to the attraction of the sun and the moon and sun and the moon is called a tide. पीछे से चालू करते हैं। टाइड क्या है कि जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन होता है मून का, सन का, ठीक है, उस कारण से क्या होता है, दिन में एक बार या दो बार जो राइज एंड फॉल देखने को मिलता है वो tides होती है। अब सन और मून और क्या ग्रेविटेशनल पुल और दिन में एक बार दो बार कैसे, तो उस कहानी को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं हम, ठीक है। पहले ये समझ लो, फिर जीआईएफ से क्लियर हो जाएगा कि आपको पता है अर्थ क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, ठीक है। अर्थ रोटेट कर रहा है, ये ब्लैक मार्कर जो है वो मून है और ये मेरा चेहरा जो है सन है, ठीक है। तो अब ऐसे इमेजिन कर लोगे ना, तो सन तो अपनी जगह स्टेशनरी है, अर्थ घूम रहा है, ठीक है, अर्थ रोटेट कर रहा है, तो उससे क्या हो रहा है, आपको ये देखने को मिलेगा कि हाँ सन जो है तो सन का ग्रेविटेशनल पुल जो है वो अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है। अब अर्थ ऐसे थोड़ी ना खींचे चले आएगा, अर्थ नहीं आएगा, लेकिन अर्थ के ऊपर जो पानी है वो लिक्विड स्टेट में लूज है, तो वो पानी के ऊपर क्या है, ग्रेविटेशनल पुल काम जरूर करेगा, तो पानी जरूर सन की तरफ खींचा चला आएगा, ठीक है। अब पिक्चर में किसको लाते हैं, देखो सन का डिस्टेंस और अर्थ का डिस्टेंस दूर है, ठीक है। अब पिक्चर में लाते हैं अपन मून को, मून जो कि क्या है, रिलेटिवली अर्थ के पास है, तो मून सन से छोटा जरूर होगा, लेकिन ग्रेविटेशनल पुल जो है मून का ज्यादा होगा, पास में है ना, ठीक है, पास में, तो ग्रेविटेशनल पुल ज्यादा होगा। बड़ी चुंबक छोटी चुंबक, लेकिन छोटी चुंबक पास में रखी तो पहले चिपकेगी ना ऐसे, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है कि अब मून जो है, तो मून भी क्या कर रहा है, अर्थ के ऊपर ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, लेकिन क्या मून अर्थ को खींच लेगा अपनी तरफ? नहीं खींच पाएगा। तो अर्थ को तो नहीं खींच पाएगा, लेकिन वाटर को तो खींचेगा। तो अब क्या होता है, जैसे कि आप ये पॉइंट देखोगे, ठीक है, इस पॉइंट पे जैसे अभी साउथ अमेरिका है ये मेरे सामने, ठीक है, तो साउथ अमेरिका इस लाइन में अगर जैसे आप देखोगे तो साउथ अमेरिका के ऊपर जो ओशियन है, साउथ अमेरिका के नीचे जो ओशियन है, ठीक है, साउथ अमेरिका तो नहीं खींचा आएगा, लेकिन उस ओशियन का पानी जो है उसके ऊपर ग्रेविटेशनल पुल लगेगा, तो यहाँ क्या होगा, आपको हाई टाइड देखने को मिलेगी, पानी ऊपर उठेगा, ठीक है, पानी ऊपर उठेगा। तो ये दिन में एक बार यहाँ टाइड आ गई और ठीक इसके अपोजिट में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम कर रहा होगा तो यहाँ भी हाई टाइड आएगी, ठीक है, इधर भी हाई टाइड आएगी। कैसे, वो भी आपको क्लैरिटी हो जाएगी जब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स समझाऊंगा। तो दिन में कहीं कहीं एक बार, कहीं कहीं दो बार इस तरह की क्या आती है, tides आती है, हाई tides. और अब यही चीज क्या होती है कि जैसे इसके परपेंडिकुलर जो रहेगा पार्ट तो वहां पे लो टाइड आ जाएगी, ठीक है। तो ऐसे हाई टाइड लो टाइड काम कर रही होती है। अब आपको अगर इस चीज को उस रेफरेंस में समझना है तो देखो समझो यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको देखने को मिल रहा है कि सन जो है वो ग्रेविटेशनल पुल का काम कर ही रहा है, मून जो है वो अपना ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, तो मून का इंपैक्ट ज्यादा रहता है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे जैसे डेफिनेशन में लिखा ना, वंस और twice mainly due to the attraction of sun and the moon. तो सन और मून के अट्रैक्शन के कारण तो मून जो है वो क्या कर रहा है, अपना ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, तो उस कारण से जो वाटर है अर्थ पे वो क्या रहता है, बल्ज रहता है टुवर्ड्स दी मून। जिस तरफ मून रहेगा उस तरफ अर्थ का पानी क्या होगा, बल्ज क्रिएट कर रहा होगा, ठीक है। अब इसमें भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तो टाइप्स ऑफ टाइड आप क्या करेंगे Next Video में अच्छे से पढ़ लेंगे। टाइड समझ में आया, टाइड कैसे आ रही है, तो पानी कहीं नहीं जा रहा है, पानी उतना ही है, लेकिन वो पानी ऊपर उठ जा रहा है due to the gravitational pull, और एक बल्ज क्रिएट होता है, राइज देखने को मिलता है। और जब क्या होता है वो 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 जो पॉइंट है, जैसे अर्थ का आप जैसे देखोगे तो अर्थ का कौन सा वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, जब ये मून के सामने रहेगा तब तो इसमें बल्ज है, अगर अब ये परपेंडिकुलर चले गया तो वहां पे क्या हो जाएगा, फॉल भी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से राइज और फॉल दोनों चलता रहता है सिस्टमेटिकली। तो राइज और फॉल जो दोनों चलता रहता है उसे हम क्या कहते हैं, tides कहते हैं, ठीक है। The study of tide is a very complex, ठीक है, spatial and temporal as it has great variations in frequency, magnitude and height. अब tides जो है ना, देखो अभी बहुत सिंपल समझा है कि हाँ ग्रेविटेशनल पुल जो है वो काम कर रहा है, ग्रेविटेशनल पुल के कारण, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के कारण क्या है, रिदमिक राइज एंड फॉल देखने को जो मिलता है वो tides होता है। एग्जैक्ट डेफिनेशन है, परफेक्ट डेफिनेशन है, आप क्या कर सकते हो, इसको लिख सकते हो, याद कर सकते हो। तो लेकिन इतना ही नहीं है, जब tides को हम पढ़ते हैं ना तो उसमें बहुत सारे, इनफैक्ट आप तो 11th में सारी चीजें पढ़ोगे भी नहीं, tides को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें आपको क्या है, बहुत सारे स्पेशल, टेम्पोरल, ये सारे डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। कहीं कहीं चार बार tides आती है दिन में, दो हाई दो लो, ठीक है। तो उस तरह से मल्टीपल फैक्टर्स काम कर रहे होते हैं। तो great variations in frequency, magnitude, height, कहीं पे बहुत ऊंची हाइट आती, कहीं मतलब tides जो रहते हैं कहीं पे राइज की जो बात करें तो ज्यादा राइज होता है, अभी बे ऑफ फंडे के बारे में बताएंगे, ठीक है। कहीं पे फॉल जो रहता है तो वो क्या रहता है, बहुत ज्यादा रहता है। तो वो सारी वेरिएशंस के हिसाब से उसको पढ़ना एक कॉम्प्लेक्स स्टडी है over the period of time, ठीक है। तो मून और सन की पोजीशन पे अलग अलग तरह की tides आएगी, ठीक है। ईयर पोजीशन पे अभी जब आप टाइप्स ऑफ टाइड पढ़ोगे Next Video में तो और क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से इसे पढ़ना बहुत जरूरी है और बहुत कॉम्प्लेक्स फिनोमिना है, तो इसे अच्छे से समझते देखो सबसे पहले। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन जो रह सकता है आपके मन में, आपकी बुक में जो दिया है कि tides और सर्ज में क्या डिफरेंस होता है। Rise and fall of water क्या है, पानी का सर्ज होना, ठीक है, तो उसमें डिफरेंस है, दोनों में क्या डिफरेंस है। टाइड जो है तो क्या है, the periodical rise and fall of the sea level, मतलब ये पता है कि हाँ हर पंद्रह दिन में आपको क्या देख, मतलब हर चौदह दिन में आपको अगर सिस्टमेटिक हाई टाइड देखने को मिल रही है, सात दिन में फिर क्या हो रहा है कि लूनर tides. तो इस तरह से tides का आपको एक क्या पीरियोडिकल सिस्टम पता रहेगा कि अर्थ और आ, मतलब सन मून अर्थ इनकी पोजीशंस पे क्या है कि पीरियोडिकली राइज एंड फॉल होने वाला है, कब क्या होने वाला है हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वो रेगुलर रहती है, वो tides होती है, राइज एंड फॉल हो रहा है। सर्ज में भी क्या हो रहा है, राइज एंड फॉल होता है, Ocean Water का बढ़ना यानी स्ट्रॉम सर्ज आना। अब वो स्ट्रॉम शब्द जो लगा दिया तो ये आपने पढ़ के आए साइक्लोन में। सर्ज में क्या होता है, movement of water caused by meteorological effects. What are those meteorological effects? Winds and atmospheric pressure changes are called surge, ठीक है। विंड्स और एटमॉस्फेरिक चेंजेस के कारण क्या होता है, जब मूवमेंट होता है पानी का और पानी ऊपर उठता है तो उसे क्या कहा जाता है, सर्जेस कहा जाता है। स्ट्रॉम सर्जेस, जैसे क्या है कि विंड के कारण अगर पानी वो कोस्टल रीजन्स में पानी आके क्या होता है, बढ़ने लगता है, राइज देखने को मिलता है, तो स्ट्रॉम सर्ज हो जाता है। आगे समझ में डिफरेंस क्या है, देखो tides पीरियोडिकल है, tides डिपेंड करती है किस पे, सन मून और ग्रेविटेशनल पुल्स पे, और सर्जेस जो है वो डिपेंड करते हैं मीटियोलॉजिकल इफेक्ट्स पे, जैसे विंड हो गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया। Surges are not regular like tides. Surges कब आएंगे, जब हवाएं चलेगी तेज तभी, हो सकता है एक साल तक कोई स्ट्रॉम सर्ज ना आए, लेकिन tides तो रेगुलर है, ठीक है। तो ध्यान रखना tides क्या इस तरह से रेगुलर है depending on the position of sun and moon, ठीक है, tides डेली आएंगी, लेकिन सर्ज जो होगी तो वो क्या होती है, वो एक तरह से एक्सेप्शनल रहती है, जब ये मीटियोलॉजिकल इफेक्ट काम कर रहे होते हैं तब आती है, ठीक है। तो ये आपको tides और सर्ज में क्लैरिटी मिल गई है। Now moving on to the next topic, factors responsible for the formation of tides. So what are the factors responsible for the formation of tide? The number one factor is gravitational pull. The moon's gravitational pull to a great extent and to a lesser extent the sun's gravitational pull are the major cause for occurrence of tides. तो अब to a greater extent moon क्यों लिखा है, क्योंकि मून पास में वो ज्यादा ग्रेविटेशनल पुल एक्सर्ट कर रहा है। सन जो है तो सन का भी ग्रेविटेशनल पुल काम कर रहा है, सन स्टेशनरी होता है, ठीक है। और वेरिएशन जो आपको देखने को मिलेगा स्प्रिंग टाइड में, नीप टाइड में, तो सन तो अपनी जगह ही है वहां पे, ठीक है, तो वो तो कंटिन्यूसली ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, लेकिन वो मून के पोजिशन के हिसाब से सन की ताकत भी बढ़ती है और घटती है, तो इस कारण से कभी हाई tides मैक्सिमम हाई पे चली जाती है, कभी लो पे चली जाती है, ठीक है। तो सन और मून जो है, सन और मून के ग्रेविटेशनल पुल काम कर रहे होते हैं। अब मून जो है तो चक्री लगा रहा है, गोल गोल घूम रहा है, मून पास में है, मून का इंपैक्ट ज्यादा होता है, इस कारण से वेरिएशन जो है मून के कारण आते हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है, gravitational pull to a great extent by moon and to a lesser extent by gravitational sun's gravitational pull, ठीक है। ये ग्रेविटेशनल पुल जो होता है एक फैक्टर हो गया। दूसरा फैक्टर है सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, फिजिक्स का कंसेप्ट है, समझो इसे। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स थोड़ा सा मैं आपको बेसिक आइडिया दे देता हूं। जैसे यहां पे क्या लिखा है, the force that acts to counter balance the gravity, the the force that acts to counter balance the gravity. अब इस डायग्राम से समझने की कोशिश करना चीजों को। देखो क्या हो रहा है, ये टाइडल बल्ज जो आ रहा है मून की तरफ, सन है, सन भी अपना ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, मून भी इधर आ गया, एक ही लाइन में अलाइन हो गए, तो मून भी अपना ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा होगा। तो जो ग्रेविटेशनल पुल सन और मून के द्वारा लगाया जा रहा है उसके कारण टाइडल बल्ज किस तरफ बनता है, जिस तरफ मून, जिस तरफ अर्थ का फेस मून की तरफ होता है, ठीक है। तो ये एक टाइडल बल्ज आ रहा है, ये किस कारण से आ रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण आ रहा है। दूसरा जो फैक्टर यहां पर रिस्पॉन्सिबल है, दूसरा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है for the formation of tide, वो है ग्रेविटेशनल वो है ग्रेविटेशनल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सॉरी, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है अब ये समझो। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जब भी कोई बॉडी रोटेट करती है ना, ठीक है, जब भी कोई बॉडी रोटेट करती है तो एक फोर्स बाहर की तरफ लगता है। कनेक्ट करना, हाँ देखो हँसी मजाक अपनी जगह है, तो इसको कनेक्ट करना कि क्या हो रहा है, जब भी कोई फोर्स क्या कर रहा होता है, जब भी कोई बॉडी रोटेट कर रही होती है तो एक फोर्स क्या करता है, बाहर की तरफ लग रहा होता है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, आप रस्सी लेना एक अपनी, ठीक है, उसमें एक पत्थर बांधना, टाइट बांधना तो छुट के आंख में आएगा वो, ठीक है। उसको ऐसे घुमाएंगे जब हम, अब उसको जब ऐसे ऐसे घुमाते हैं हम, तो क्या हो रहा है कि वो पत्थर बाहर की तरफ जाना चाह रहा है, बाहर की तरफ उड़ना चाह रहा है, लेकिन वो नहीं जा रहा है। क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के अपोजिट एक सेंट्रीपीटल फोर्स काम कर रहा होता है, जो इनवर्ड काम कर रहा होता है, जो रस्सी के ऊपर बल लग रहा है वो सेंट्रीपीटल हो गया। और सेंट्रीफ्यूगल क्या है कि जो बाहर एक सूडो फोर्स होता है ये, ठीक है, जैसे कोरियोलिस होता है ना। अच्छा, कोरियोलिस और इसमें क्या डिफरेंस है? कोरियोलिस जो है तो रोटेटिंग ऑब्जेक्ट के ऊपर, अर्थ के ऊपर हवाएं चल रही है, ओशन करंट चल रहे हैं, अभी ओशन करंट आप आगे पढ़ोगे ओशन करंट में तब समझ में आएगा। तो विंड जो चल रही है तो वो क्या कर रही है, नदन की तरफ टिल्ट कर रही है सरफेस के ऊपर, ऐसे समझो। वाटर करंट भी मूव करते हैं वो सरफेस के ऊपर। और यहां पे जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है ये भी सूडो फोर्स है, लेकिन ये कहां लग रहा है, ये जैसे अगर आप देखोगे तो ये एक तरह से कहां है, ये एटमॉस्फेयर के ऊपर लग रहा है, ठीक है, रोटेशन के कारण डेवलप हो रहा है, ठीक है, रोटेशन के कारण डेवलप हो रहा है। तो कुछ भी अगर समझ नहीं आया ना तो फिजिक्स नहीं पढ़ना है हमें, इतनी चीज समझ में आना चाहिए क्या है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या है, जो फोर्स अगेंस्ट में काम कर रहा है, ठीक है, आउटवर्ड काम कर रहा है। इनवर्ड कौन सा फोर्स काम कर रहा है, तो ग्रेविटी इनवर्ड फोर्स काम कर रही है। अब ऐसे समझो, जो रस्सी घुमा रहे थे ना हम, तो रस्सी में जो एक सेंट्रीपीटल फोर्स लग रहा था वो ग्रेविटी हो गई है। मतलब ग्रेविटी क्या करके रखी है, ओशन के वाटर को ऐसे उड़ के नहीं जाने दे रही ना। Ocean Water अगर सरफेस पे समाया हुआ है, वो क्यों समाया हुआ है, वो इसलिए समाया हुआ है, जैसे आप यहां देख रहे हो तो Ocean Water उठ के मून पे क्यों नहीं चले जाता है, मून पे इसलिए नहीं चले जाता क्योंकि अर्थ की भी तो ग्रेविटी काम कर रही है, तो अर्थ की ग्रेविटी उसे खींच के रखी हुई है इधर नीचे, ठीक है, अर्थ की ग्रेविटी उसको नीचे खींच के रखी हुई है, ठीक। अब अर्थ रोटेट कर रहा है तो अर्थ की ग्रेविटी उसे खींच के रखी हुई है, इस ग्रेविटी के अगेंस्ट में, रोटेशन के अगेंस्ट में एक फोर्स इधर लग रहा होगा, वो जो फोर्स इधर लग रहा है उस फोर्स का नाम होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब समझ में आया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स? तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो अर्थ के ग्रेविटी के अगेंस्ट में काम कर रहा होता है। तो अब देखो क्या है, एक फोर्स इधर भी काम कर रहा है, तो tides जो आती है तो tides तो ग्रेविटी के कारण तो बढ़ गई, यहां तक तो बहुत आसान था। अब ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इधर काम कर रहा है ना, तो फोर्स अर्थ को तो धक्का के ले जा नहीं सकता, अर्थ सॉलिड है, लेकिन जो लिक्विड स्टेट में वाटर है ना, Ocean Water, उसे वो जरूर क्या कर देता है, पुश कर देता है। तो इस कारण से हमें क्या देखने को मिलता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जिस साइड लग रहा होता है, ठीक है, उस, उस साइड भी एक बल्ज डेवलप होता है। तो ये जो दो रिजल्टेंट टाइडल बल्ज बनते हैं ना, ग्रेविटेशनल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, इस तरह से क्या होता है कि दो रिजल्टेंट टाइडल बल्ज बनते हैं, एक इधर एक इधर, और दोनों तरफ क्या कहते हैं हम, हाई टाइड। तो मैंने बताया ना एक जगह पे क्या है, अभी जो आपको स्टार्टिंग बताया था कि दो tides आती है, कैसे आती है, तो यहां पे जैसे अगर आप देखोगे तो यहां पे क्या हो रहा है, इस तरफ मून है, अगर ये मून इस तरफ है, सन इस तरफ है, तो एक तो ये ग्रेविटेशनल पुल के कारण हो गया, अब अर्थ के रोटेशन के कारण एक बल्ज तो इधर बन ही रहा है, दूसरा बल्ज इधर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो लग रहा होगा पीछे, उस कारण से भी बनता है, ठीक है। तो एक जगह कभी-कभी दो, अ, हाई tides भी क्या करती है, ऑब्जर्व करती है, ठीक है, क्लियर होना यहां तक। अब उसके बाद अगर जैसे अगर हम आगे बढ़ते हैं और तो two resultant tidal bulge, gravitational and centrifugal forces, ये सारी चीजें क्लियर हुई। अब आ जाओ कहां पे, अब आ जाओ इस पॉइंट पे, तो टुगेदर द ग्रेविटेशनल पुल, ठीक है, together the gravitational pull and the centrifugal force are responsible for creating two major tidal bulge on the earth, ठीक है। तो ये दो मेजर टाइडल बल्ज जो बनते हैं वो मैंने आपको बताया। On the side of the earth facing moon, a tidal bulge occurs, while on the opposite side through the gravitational attraction of the moon is less, uh, is less as it farther away. The centrifugal force cause tidal bulge on the other side. तो ग्रेविटेशनल पुल के कारण क्या है, मून के तरफ एक बल्ज बनेगा और दूसरा जो है तो उस पर क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स क्योंकि काम नहीं कर रहा होगा दूसरा साइड, तो अपोजिट साइड में हो गया। जैसे आप देखोगे तो ग्रेविटेशनल पुल जो है इस तरफ के पानी को इधर नहीं खींच के ला पाएगा, इधर उसका इंपैक्ट कम रहेगा, इस तरफ इंपैक्ट किसका ज्यादा हो जाएगा तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का, तो एक टाइडल बल्ज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बनाएगा इधर, ठीक है। तो इस तरह से दो टाइडल बल्जेस जो होते हैं वो क्रिएट हो जाते हैं। यहां तक चीजें क्लियर, क्लियर हो गई, ठीक है। अब इसमें अलग-अलग टाइप जो होते हैं, नीप टाइड, स्प्रिंग टाइड, तो वो आपको अभी आगे Next Video में टाइप्स ऑफ Tides में क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो the tide generating force is different between these two forces, uh, that is the gravitational attraction of the moon and the centrifugal force. तो जो टाइड जनरेटिंग फोर्स होगा तो वो दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है, ठीक है, मतलब ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशनल पुल अपना इधर काम कर रहा है, सेंट्रीफ्यूगल अपना काम कर रहा है, ठीक है, तो दोनों ने अपने अपने साइड क्या कर लिया, टाइडल बल्ज बना लिया है। On the surface of the earth nearest the moon, ठीक है, तो जो यहाँ पे आपको दिख रहा है जो सरफेस ऑफ द अर्थ क्या है, नियरेस्ट टू मून है, ये वाला साइड जो है which is nearest to the moon, तो उसमें क्या होगा, उसमें एक टाइडल बल्ज क्रिएट होगा, ठीक है। पुल और the attractive force of moon is greater than the centrifugal force, so there is net force causing bulge towards the moon, fine. और फिर वही अपोजिट में अगर कर दोगे तो on the opposite side of the earth the attractive force is less, ठीक है, जो मून का अट्रैक्टिव फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो कम है, तो वहां पे काम कौन करेगा, as it is farther away from the moon the centrifugal force is dominant, ठीक है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स डोमिनेंट है तो पीछे वाली साइड क्या हो जाएगा, hence there is net force away from the moon, it creates the second bulge away from the moon. तो मैं बता रहा जो डिफरेंस है, जिस तरफ मून का ग्रेविटेशनल पुल ज्यादा काम कर रहा है तो मून की साइड बल्ज बनेगा, और मून का ग्रेविटेशनल पुल उधर काम नहीं कर रहा, उधर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम कर रहा है, तो नेट फोर्स सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का होगा, तो एक बल्ज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको दो बल्ज देखने को मिल जाते हैं, ये दोनों बल्ज देखने को मिल गए, तो ये रिजल्टेंट टाइडल बल्ज जो रहेंगे ग्रेविटेशनल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण इस तरह से ये बनने वाले हैं। क्लियर है? अब देखो ये यहां तक चीजें समझ में आई ना आपको, यहां तक जो थी तो ये आपको बता दी हाँ क्या फैक्टर्स हैं। अब इन फैक्टर्स के अलावा जैसे अगर आप देखोगे तो हॉरिजॉन्टल लेवल पे भी क्या है होते हैं, ये तो आपने वर्टिकल लेवल पे देख लिया जो फैक्टर्स काम कर रहे हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है और, अ, क्या कह सकते हैं कि ग्रेविटेशनल पुल लग रहा है। उसके अलावा वर्टिकल लेवल पे भी सरफेस के ऊपर भी कुछ फैक्टर्स होते हैं जो tides की हाइट को, फ्रीक्वेंसी को, मैग्नीट्यूड को क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। तो सरफेस के ऊपर क्या फैक्टर होते हैं देखो, the tidal bulge on wide continental shelves have greater height. Wide continental shelf जो रहती है ना, कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होती है, तो थोड़ा सा हम यहाँ पे रिकॉल करते हैं चीजों को। जैसे अगर आप देखोगे ये, ये हमारा क्या है, कॉन्टिनेंट है, ये हमारा कॉन्टिनेंट है, ठीक है, ये आप खड़े हो। अब ये कॉन्टिनेंट है, बीच बीच आ गया, बीच के बाद में जैसे अगर आप देखोगे यहाँ से पानी भरना स्टार्ट हो जाएगा और ये आपकी कॉन्टिनेंटल शेल्फ हो जाएगी, कॉन्टिनेंटल स्लोप हो जाएगा, ग्रेट डीप सी प्लेन्स हो जाएंगे। सब पढ़ के आए हम पिछले chapter में, ऐसा मत सोचना कि कहाँ से पढ़ा रहे हैं सर, ठीक है। ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ हो गई। तो अब क्या कहा है, पॉइंट क्या कह रहा है हमारा कि tides, the height of the tide is great on the wide continental shelf. Continental shelf पे हाइट बढ़ क्यों जाती है समझना, तो रिदमिक राइज एंड फॉल जो आपको देखने को मिलता है, तो पानी क्या है, इस तरफ अगर मून है तो ग्रेविटेशनल पुल लग रहा होगा तो इधर हाई टाइड होगी। अब हाई टाइड होगी तो क्या देखो डीप सी ओशियंस में भी पानी उठेगा, यहां भी उठेगा, लेकिन कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे जब पानी उठेगा ना, तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे जब पानी उठेगा तो वो क्या है कि वो पानी जो है शोर खत्म हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे उसका हाइट ज्यादा देखने को मिलेगा। अभी जैसे फनल शेप्ड बे के एग्जांपल से और रिलेट करवाएंगे तब और आसान हो जाएगा। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे ये जो पानी है ना, ये पानी ज्यादा उठता है, क्यों? क्योंकि इधर से अंदर की तरफ क्या करता है, स्लाइड करता है पानी, ठीक। फिर अगली चीज जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, when tidal bulge hit the mid oceanic island they become low. और मिड ओशियानिक आइलैंड में क्या उतनी उतनी ज्यादा हाइट नहीं होती tides की, ठीक है। फिर क्या है एक और point, the shape of bay and estuaries along the coast line can also magnify the intensity of tide. How, सवाल ये आता है कि शेप जो है बे का या फिर जो, अ, एस्चुरीज वगैरह है, ठीक है, तो जिस बे, जिस मतलब जिस साइड पे जा रहा है पानी, ठीक है, वहां पे शेप कैसा है, वहां पे फनल शेप्ड है कि ओपन है, वो सारी चीजें भी क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है। For example funnel shaped bay greatly change tidal magnitudes. कैसे, ये देखो यहाँ पे आपको फनल शेप्ड बैक बे का जो सबसे अच्छा एग्जांपल है ना आपकी बुक में जो दिया है, tides, of bay of Fundy, ठीक है। तो बे ऑफ फंडी कहाँ है, बे ऑफ फंडी जो आपको देखने को मिलेगा तो इधर देखो बे ऑफ फंडी कनाडा है, कनाडा से जस्ट लगा हुआ है, ठीक है, कनाडा, कनाडा से जस्ट लगा हुआ है, ठीक है, कनाडा से जस्ट लगा हुआ है, कनाडा यूएसए की बॉर्डर पे आपको यहाँ पे जो बे देखने को मिलेगा ये है बे ऑफ फंडी, ठीक है। अब बे ऑफ फंडी में आप जैसे देखोगे तो यहाँ पे हाईएस्ट tides आती है और फनल शेप की जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि funnel shaped bays are, funnel shaped bays greatly change tidal magnitudes, यहाँ पे हाई tides क्यों आती है, पॉइंट समझना अच्छे से। मैं आपको बता रहा हूँ कि हॉरिजॉन्टल लेवल पे क्या फैक्टर्स है जो टाइड को इन्फ्लुएंस करते हैं। क्या होता है कि यहाँ पे जैसे अगर आप देखोगे वाटर राइज होता है, रिदमिक राइज एंड फॉल, तो वाटर यहाँ पे राइज हो रहा है, अब वो पानी जितना राइज हुआ वो अंदर घुसा, अब वो रेज्ड वाटर लेवल जो है वो अंदर घुसा। अब लेकिन ये फनल मतलब क्या होता है, चुंगी समझते हो ना, इस तरह से फनल रहती है ऐसी। तो आप जैसे यहां से पानी डालोगे ना तो पानी तो आप यहां पे डालोगे तो उसको बड़ा एरिया मिल गया तो ज्यादा पानी डल जाएगा, लेकिन वो पानी जब नीचे जाएगा तो उसको रुक रुक के जाना पड़ता है ना। जैसे हम पानी डालते हैं कभी भी फनल में तो हम क्या देखते हैं कि धीरे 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 पेनिट्रेट होता है। अब वही चीज यहाँ पे देख लो कि ये फनल शेप्ड बे है, ठीक है। फनल शेप्ड बे कैसे देखने को मिल रहा है कि ओपनिंग उसकी वाइड है, ठीक है, और उसका यहाँ पे जैसे आप देखोगे जहां क्लोज हो रहा है वहां नैरो हो गया वो। तो इससे होता क्या पता है, इससे ये होता है कि पानी जब राइज होता है तो यहां से बहुत सारा पानी अमाउंट में जो वाटर है ज्यादा आ जाता है। अब वो आगे की तरफ राइज होते हुए जब जाएगा तो आगे उसको फनल शेप मिल रहा है ना, ऐसे नैरो डाउन हो रहा है, तो वो पानी तो उतना ही है, तो वो पानी एक के ऊपर एक चढ़ेगा, ठीक है। मतलब पहले फैल के आ रहा था, जगह थी उसके पास, अब लेकिन क्या हो रहा है, जगह कम होते जा रही, तो वो पानी क्या करते जाएगा, अब हॉरिजॉन्टल मूवमेंट नहीं हो पा रहा तो वर्टिकल मूवमेंट होगा। तो इस कारण से जो फनल शेप्ड बेज रहते हैं, वहाँ पे tides हाई रहती है। समझ में आया ना कैसे काम किया ये? क्लैरिटी होना चाहिए इस पे कि ये बे ऑफ फंडी जो है तो यहाँ पे हाईएस्ट टाइड क्यों आ रही है, क्योंकि आप देखोगे ना तो यहाँ पे ऐसा फनल शेप बना हुआ है, पानी यहाँ पे जिस वॉल्यूम में घुसा है तो वो एक नॉर्मल हाइट के साथ घुसा है, ठीक है। मान लो जैसे 20 फीट की हाइट होगी यहाँ पे, लेकिन फिर वो जैसे जैसे अंदर पेनिट्रेट करते चले जाएगा तो वहाँ पे क्या होता चले जाएगा, उसका एरिया जो है उसको हॉरिजॉन्टल मूवमेंट के लिए जगह नहीं मिल रही है, वर्टिकली मूव करेगा पानी, ठीक है। Tides हैं और वो वर्टिकल मूवमेंट जो है तो वर्टिकल मूवमेंट और बढ़ता चले जाएगा और यहाँ पे हाईएस्ट टाइड आपको देखने को मिलेगी। कितना चले जाता है, चौदह मीटर तक चले जाता है। चौदह मीटर कितना होता है सोचो, डूब जाएगा इंसान, ठीक है, इंसान डूब जाएगा, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स डूब जाएगी। तो इस तरह से इतना राइज इतना फॉल देखने को मिलता है, हाईएस्ट Tides आपको बे ऑफ फंडी में देखने को मिलेगी, ठीक। क्लियर हुआ ना यहाँ पे? तो इस तरह से शेप हॉरिजॉन्टल लेवल पे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो शेप करें। कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे राइज देखने को मिलता है, फनल शेप्ड बे जो रहेंगे, एस्चुरीज जो रहेगी वहाँ पे आपको राइज देखने को मिलता है। When the tide is channeled between island और इनटू बे और estuary they are called tidal currents, ठीक है। और जब क्या होता है कि इस तरह से बे एस्चुरी वगैरह के वहाँ पे जाती है ना तो उसे टाइडल करंट कहा जाता है। टाइडल करंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि आप समझना कि यहाँ पे क्या होगा, जब पानी आगे पेनिट्रेट करता आएगा, ठीक है, पानी पेनिट्रेट करता आएगा तो अमाउंट में तो पानी बहुत ज्यादा है, पानी बहुत ज्यादा है लेकिन जगह कम हो गई है, तो पानी बहुत तेजी से गश करेगा अंदर की तरफ, गश करेगा तो उसे टाइडल करंट भी कहा जाता है। ये पॉइंट भी ध्यान रखना, टाइडल करंट भी कहा जाता है। बे ऑफ फंडी के बारे में बताया गया है कहाँ है, ध्यान रखना, Canada. The highest tide in the world occur in Bay of Fundy in Nova Scotia Canada, ठीक है। The tidal bulge is 15 to 16 metre, 15 to 16 metre तक ऊपर उठ जाता है, because there are two high tides and two low tides every day, रफली अ 24 आवर पीरियड। तो हर 6 घंटे में आपको ऐसा हाई टाइड लो टाइड देखने को मिलेगा। Then the tide must come within about a 6 hour period. अब आप कभी यहाँ पे घूमने चले जाओ, ठीक है, और गलती से आप क्या है लो टाइड थी जब नीचे उतर गए, नीचे देख के आ रहे हैं कि हाँ बीच बीच अच्छा है, लेकिन वो छह घंटे के अंदर आपको उतना ही ऊपर फटाफट चढ़ना भी पड़ेगा चौदह मीटर, नहीं तो क्या है डूब जाओगे। तो इस तरह से हमें बहुत कॉशियस रहना पड़ता है, ठीक है। मतलब यहाँ जो लोग रहते हैं फिशरमैन रहते हैं उन सबको। As a rough estimate the tide rises about 240 centimetre an hour, 240 centimetre, two forty centimetre per hour, per hour इतने सेंटीमीटर क्या हो रही है राइज हो रही है 240 सेंटीमीटर, मतलब एक इंसान डूब सकता है आसानी से। तो आपको जब भी आप नीचे उतरते हैं यहाँ पे जो लोग रहते हैं, ठीक है, उन्हें ध्यान देना पड़ता है क्योंकि ये इतना डूबता है, राइज एंड फॉल आपको ऐसे देखने को मिलेगा कंटिन्यूसली यहाँ पे। फाइन, कनाडा यूएसए के यहाँ पे बॉर्डर पे ये रहा, ठीक है, यहाँ पे आपको बे ऑफ फंडी देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ? आगे बढ़े। अब अगली चीज क्या है, अब अगली चीज हम Next Video में ये देखेंगे कि आपने Tides तो समझा दिया, Tides कैसे काम करती है, gravitational pull, centrifugal force, I hope आपको समझ में भी आया। अब Next Video में हम types of tides की बात करेंगे, किस किस तरह की Tides होती है, ठीक है। उसमें आपको अकरेंस के हिसाब से कि हाँ कितने दिनों में आ रही है वो क्लासिफिकेशन समझ में आ जाएगा, डेली के हिसाब से ड्यूरिनल, सेमी ड्यूरिनल, वो सारा सब कुछ Next Video में क्लियर हो जाएगा। Magnet Brains पर किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.